दोस्तों, आप सभी से नमस्कार। आप देख रहे हैं FaridabadNews, मैं धर्मेंद्र प्रताप सिंह। यहीं पर हमने 5 मई को लाइव दिखाया था, एक युवक का murder कर दिया गया था, उसकी डेड बॉडी को यहां पर फेंक दिया गया था कॉर्नर पर। crime ब्रांच की टीमें आई थी, पुलिस की टीमें आई थी और पुलिस ने कहा था जल्द ही मामले का खुलासा करेंगे, जल्द ही आपको बताएंगे जिसका murder किया गया उसका क्या नाम था, जिन्होंने murder किया उनका क्या नाम था, murder करने की वजह क्या थी। तो आज पुलिस की तरफ से जानकारी आ गई है, पुलिस ने हत्यारों को पकड़ लिया है, पुलिस ने उनके नामों का खुलासा किया है और पुलिस ने मृतक का भी खुलासा किया है जिनका murder किया गया था। सबसे पहले हम आपको crime सीन पर लेकर चलेंगे ताकि आपको याद आ जाए उस दिन हमने क्या रिपोर्ट दिखाई थी। यहीं से हमने आपको लाइव दिखाया था। ये देखिए the central view hotel है, एसआरएस जो मॉल है उसके जस्ट सामने का एरिया है, हुडा ग्राउंड इसको बोलते हैं। और crime सीन अभी भी देखिए यहाँ पर दिख रहा है। यहाँ पर देखिए बालू डाली गई है ताकि पहचान बनी रहे crime सीन की। ये देखिए आप लोग, यहीं पर उसकी डेड बॉडी फेंकी गई थी। ये देखिए यहाँ पर रोड़ी डाली गई है ताकि पहचान बनी रहे। तो यहीं पर आपने उस दिन लाइव देखा था, सारे बड़े ऑफिसर यहाँ पर आए हुए थे, छानबीन यहीं पर हुई थी। अब मैं बताना शुरू करता हूँ वो कौन सा युवक था जिसका murder किया था। तो पहले हम युवक का नाम बताएंगे, उसका नाम था प्यारू, निवासी मेरठ, लेकिन अभी ये फरीदाबाद में रह रहा था कहीं पर। तो प्यारू नाम था जिसका murder किया गया था, तो नाम का खुलासा हमने कर दिया है। अब murder करने वाले कौन थे उनके नामों का खुलासा कर देंगे। सबसे पहले पहला आरोपी है मूलचंद उर्फ विकास और दूसरा है शराफत खान, और ये भी उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ के गांव टप्पल के रहने वाले हैं और वर्तमान में गांव सारन में रहते हैं। और जो शराफत खान है, अभी हमने विकास की जानकारी दी जो टप्पल का रहने वाला है, और जो शराफत खान है वो उत्तर प्रदेश के बिजनौर ज़िले के गांव शाहपुर का रहने वाला है तथा वर्तमान में फरीदाबाद की जवाहर कॉलोनी में रहता है। crime branch dlf की टीम ने इन दोनों को गिरफ्तार किया है। अभी मैं बताता हूँ इनका murder क्यों किया गया था, जो पुलिस ने जानकारी दी है वही मैं बता रहा हूँ। पाँच मई को एक बारात में लड़कियों से छेड़छाड़ की गई थी। मृतक द्वारा विरोध करने पर आरोपियों ने मृतक को अपनी ऑटो में जबरन बिठा लिया और उसे town park ले आए थे। town park में आरोपियों ने प्यारू की गला दबाकर हत्या कर दी थी और हत्या करने के बाद यहीं पर उसकी डेड बॉडी फेंकी गई थी, ऑटो से लेकर आए थे। और इसकी सूचना थाना सेंट्रल को मिली थी, जिस पर मामला दर्ज कर crime branch dlf को कार्रवाई के लिए भेजा गया था और पहचान हमने आपको बता दी मृतक। और जो टीम है, crime ब्रांच की टीम है, उसमें कई लोग हैं जो काफ़ी मेहनत करते हैं, जिसमें इंस्पेक्टर दीपक कुमार जी हैं, एसआई कप्तान सिंह है, SI Kamalchand, PSI Ramchandra, ASI Kuldeep, मुख्य सिपाही आनंद, सिपाही अनिल, सिपाही विनीत, सिपाही सुरेंद्र, ये सब मेहनत करते हैं तब आरोपियों को पकड़ते हैं और इन्होंने काफ़ी मेहनत की, काफ़ी दौड़ भाग की, उसके बाद आरोपियों को सारण के आसपास गिरफ्तार किया। तो मामले का खुलासा हमने कर दिया, बहुत गलत किया। देखिए, कोई लड़कियों को छेड़ने से रोकता है तो उसको ये लोग उठा ले आते हैं और murder कर देते हैं। murder करने के बाद उसकी डेड बॉडी को यहाँ पर फेंक देते हैं। ये सारा मामला था। अब आप जो है उनकी फ़ोटो देखना चाहेंगे तो थोड़ा सा हम छाए में चलेंगे। यहाँ पर हमने crime सीन पर आपको लाइव दिखाया है, बताया है murder करने वाले कौन थे। थोड़ा सा हमें छाया चाहिए क्योंकि धूप है और मोबाइल में हम आपको उनकी फ़ोटो दिखाएंगे। तो हम चाहते हैं उनकी फ़ोटो आप देख लें। वैसे तो कवर किया गया है, सिर्फ खाना पूर्ति है, उनको मुखौटा पहनाया गया है शियार वाला, इसलिए सिर्फ आप वही देख पाएंगे जो पुलिस ने फ़ोटो भेजी है। आप देखिए, भैया घूम नहीं रहा, चलो ऐसे दिखा दो, ले ऐसे दिखा दो, यहाँ छाया में दिखाओ थोड़ा हो, ये दिखा दो, दिखाओ। ये फ़ोटो है, मुखौटा पहना रखा है, पहचान में नहीं आ रहे हैं, लेकिन जो पुलिस ने भेजा है वही हमने दिखाया है। हालांकि पुलिस को चाहिए था इनको पूरी तरह से दिखाया जाता ताकि पब्लिक इन्हें पहचानती, इन गुंडों से सावधान रहती, इन बदमाशों से सावधान रहती जो इस तरह से दिन दहाड़े murder कर देते हैं। और वो भी इस वजह से क्योंकि उसने लड़की की हिफाजत की, उनको छेड़ने से रोका था, इसी बात से लोग नाराज़ हो गए थे। तो नाम हमने आपको बता दिया, मूलचंद उर्फ विकास, दूसरा है शराफत खान। इन दोनों ने murder किया था और जिसका murder हुआ था उसका नाम प्यारू है। बस इतना बताना था। FaridabadNews से धर्मेंद्र प्रताप सिंह, नमस्कार।